So welcome to my channel guys. इस बारे में डिस्कस करेंगे RRB technician qualifications के बारे में और साथ में और भी कुछ पॉइंट्स डिस्कस करूंगा, जैसे ट्रेड वाइज डेजिग्नेशन, मतलब आपका जो क्वालिफिकेशन है उस अनुसार आपको टेक्नीशियन में किस डेजिग्नेशन में जॉब मिलेगा। और सेकंड है ट्वेल्थ टेन प्लस टू पीसीएम से अगर आप कंप्लीट किए हैं तो आप क्या इस जॉब के लिए एलिजिबल है, एलिजिबल है तो किस डेजिग्नेशन में एलिजिबल है। एंड लास्ट में टेंथ एंड आईटीआई कोर्स में कितना परसेंटेज ऑफ मार्क्स होने पर ही आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ये सब कुछ इन डिटेल्स डिस्कस करूंगा। अच्छा, अगर आपको ट्रेड वाइज जो डेजिग्नेशन लिस्ट है इसका पीडीएफ चाहिए तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, टेलीग्राम चैनल का लिंक है, उस चैनल से आप डाउनलोड कर सकते हैं। प्रीप विथ ये चैनल से आप डाउनलोड कर सकते हैं। देख लेते हैं क्या है क्वालिफिकेशंस। अच्छा, आपको टेक्नीशियन में अप्लाई करने के लिए आपको या तो एक साल या फिर दो साल ड्यूरेशन आईटीआई कोर्स कंप्लीट करना होगा और ये टेंथ के बाद ही होना चाहिए। मतलब एक तो एट्थ के बाद आईटीआई कंप्लीट करते हैं वो आपका है तो आप इसमें एलिजिबल नहीं है। आप टेंथ के बाद यानी सेकेंडरी के बाद आपको एक साल या फिर दो साल ड्यूरेशन आईटीआई कोर्स आपको कंप्लीट करना होगा, फिर आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अच्छा, नेक्स्ट, अगर आप अप्रेंटिस किसी भी ट्रेड से अप्रेंटिस किए हैं जो ट्रेड में आप अप्लाई करना चाहते हैं तो फिर आप इसमें अप्लाई इस जॉब के लिए एलिजिबल है। और लास्ट में अगर आप फिजिक्स एंड केमिस्ट्री के साथ टेन प्लस टू कंप्लीट किए हैं, मतलब एक तरफ से बोल बोल मतलब बोला जा सकता है कि पीसीएम कैटेगरी से अगर आप है तो आप इसमें कुछ पोस्ट में, टेक्नीशियन में कुछ पोस्ट में अप्लाई कर सकते हैं। अभी क्या पोस्ट में अप्लाई कर सकते हैं बाद में देख लेते हैं। अच्छा, इसमें कुछ कैंडिडेट्स का डाउट होता है कि Diploma कैंडिडेट क्या टेक्नीशियन के लिए एप्लीकेबल है। देखिए, Diploma कैंडिडेट अगर डायरेक्ट Diploma आपका कंप्लीट है तो आप एएलपी के लिए एलिजिबल है, टेक्नीशियन के लिए नहीं एलिजिबल है। अच्छा, अगर आप आईटीआई कंप्लीट करके Diploma किए हैं तो फिर आप टेक्नीशियन के लिए भी एलिजिबल है एंड एएलपी के लिए भी एलिजिबल है। मतलब आपका आईटीआई मैंडेटरी होना चाहिए या फिर अप्रेंटिस आपको होना चाहिए ये टेक्नीशियन में एप्लीकेशन करने के लिए। और आईटीआई कोर्स आपको कोई भी एनसीवीटी या फिर एससीवीटी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी या फिर इंस्टीट्यूट से ही आपको करना होगा। इधर उधर के कोई इंस्टीट्यूट से आप करेंगे तो इसमें एलिजिबल नहीं होंगे। आप जिस इंस्टीट्यूट से कंप्लीट किए हैं आईटीआई, आप थोड़ा पता कीजिए कि उसमें वो एनसीवीटी एससीवीटी अप्रूव है कि नहीं। अच्छा, अभी इन डिटेल्स जो आपका पोस्ट वाइज मतलब क्वालिफिकेशन वाइज आपको पोस्ट मिलेगा इसमें, वो क्या है, बहुत लंबा सा एक लिस्ट है और भी कुछ लिस्ट है इसमें। जैसे आपका वाइंडर से आईटीआई कंप्लीट किए हैं तो आपको आर्मेचर या फिर कॉइल वाइंडर में मिलेगा। फोर्जर या फिर हीट ट्रीटर से किए हैं तो ब्लैक स्मिथ या फिर ब्लैक स्मिथ आपका वर्कशॉप में मिलेगा। बुक बाइंडर से बुक बाइंडर मिलेगा। फिटर से किए हैं तो आपको ब्रिज, जो रेलवे ब्रिज है, ओवर ब्रिज है, उसमें आपको टेक्नीशियन पोस्ट में मिल सकता है। फिर आप देखिए ये जो मैकेनिक मोटर व्हीकल मतलब एम एम वी, ये एक कैंडिडेट्स मुझे ये सवाल कमेंट्स में पूछा था कि इसमें एलिजिबल है कि नहीं। जी, आप इसमें टेक्नीशियन में एलिजिबल है। फिर मैकेनिक पावर, आप थोड़ा पॉज करके ये सब देख लीजिए। वैसे इसका पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, उसमें से आप डाउनलोड कर सकते हैं। एक एक बार डाउनलोड करके ये सब देखिए। अभी पूरा कंप्लीट करने जाएंगे पूरा तो उसमें बहुत टाइम लग जाएगा। और एक इंटरेस्टिंग बात आपको दिखा रहा हूँ, ये जो मैकेनिक डीजल है, जैसे मैंने बताया बताया कि इधर एक साल ड्यूरेशन वाला आईटीआई कोर्स इसमें एप्लीकेशन कर सकता है। देखिए सब आईटीआई कोर्स दो साल का होना चाहिए, पर एक जो है मैकेनिक डीजल या फिर आप डीजल मैकेनिक भी बोल सकते हैं, उसमें अगर आप आईटीआई कंप्लीट किए हैं एक साल ड्यूरेशन आईटीआई, तो भी आप आई टेक्नीशियन के लिए एप्लीकेशन कर सकते हैं। अच्छा, फिर आप देखिए इधर बहुत सारे कोर्स है, बहुत सारे बहुत सारे मतलब बहुत सारे आप है, आप थोड़ा पॉज करके देख लीजिए। मशीनिस्ट, ग्राइंडर, फिटर, फिटर तो फिटर, इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रिशियन, ये इसमें मैक्सिमम पोस्ट इसमें है और बाकी सब में है, पर मैक्सिमम जो आपको ऑप्शन मिले मिलेगा वो फिटर, इलेक्ट्रिशियन, इलेक्ट्रॉनिक्स, ये सब में से आपको मिलेगा। और लास्ट में जो आप थोड़ा ये भी पॉज करके देख लीजिए, लास्ट में जो है मैंने ट्वेल्थ, जैसे ट्वेल्थ में आप टेन प्लस ट्वेल्थ में अगर आप पीसीएम से किए हैं कंप्लीट, तो आप सिग्नल एंड टेलीकम्युनिकेशन, ये जो दो पोस्ट है, इस दो पोस्ट में आप एप्लीकेशन कर सकते हैं। मतलब ऑप्शन में ये दोनों पोस्ट चूज कर सकते हैं, ठीक है। इसमें वैकेंसी बहुत कम ही रहता है, ज़्यादा वैकेंसी नहीं रहता है, इसी वजह से आपका कट ऑफ भी बहुत ही हाई जाएगा, मतलब 90 के आसपास कट ऑफ जाता है। तो अगर आप इसमें अप्लाई कर रहे हैं तो आप बहुत अच्छे से पढ़ाई शुरू करें, ठीक है। अच्छा, लास्ट में जो सवाल आ, आप आपने आपका डाउट है कि आप बहुत मतलब सबका नहीं, बहुत कैंडिडेट का ये डाउट है कितना परसेंटेज होना चाहिए आईटीआई या फिर आप Diploma ये ट्वेल्थ में बोल सकते हैं कि ट्वेल्थ में कितना परसेंटेज ऑफ मार्क्स होना चाहिए, फिर आप इसमें एप्लीकेशन कर पाएंगे। देखिए इसमें कोई परसेंटेज नहीं है, कोई परसेंटेज का रिस्ट्रिक्शन नहीं है, आपको बस कंप्लीट करना है, मतलब आईटीआई कंप्लीट होना है आपका, बस दो साल दो साल जो ड्यूरेशन कोर्स है वो कंप्लीट करना है, या फिर एक साल ड्यूरेशन वाला कोर्स है कंप्लीट करना है, या फिर आपको टेन प्लस टू ये कंप्लीट होना है। अभी बहुत बहुत का होता है कि आईटीआई में कुछ सेमेस्टर में सप्ली होता है, वो भी अगर सप्ली कंप्लीट करते हैं तो उनको भी दो साल ड्यूरेशन आईटीआई ही माना जाएगा, ऐसे दो तीन साल नहीं, दो साल ड्यूरेशन आईटीआई ही माना जाएगा। तो आपको ये आ, कोई परसेंटेज रिस्ट्रिक्शन नहीं है, आप ओनली पास होने से ही आप इसमें एप्लीकेशन कर पाएंगे। तो ये आपका जो सारे जो सवाल था वो उसका आंसर दे दिया मैंने। फिर भी आपका कोई डाउट होता है तो कमेंट्स में पूछिए, नेक्स्ट किसी वीडियो में इसका भी आंसर मैं दे दूंगा। तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।